अब देखिए, मीडिया में यह बात नहीं आई कि देश में बेरोजगारी है। नहीं, मीडिया ने देश में बेरोजगारी की बात नहीं की। मीडिया कहती है कि पार्लियामेंट के बाहर सांसद लोग बैठे थे, वहां पे राहुल गांधी ने वीडियो ले लिया। मतलब इन्होंने ये नहीं कहा कि 150 सांसदों को बाहर कर दिया, पार्लियामेंट के बाहर खड़ा कर दिया। यह सवाल मीडिया ने नहीं पूछा, क्यों किया, कैसे किया। अमित शाह से सवाल पूछा कि भैया आप होम मिनिस्टर हो, ये दो युवा जंप करके कैसे आ गए। बेरोजगारी पे दो सवाल पूछे और 150 लोगों को उठा के बाहर कर दिया। मीडिया ना बेरोजगारी की बात करती है, ध्यान इधर उधर कराती है।
राहुल गांधी का ये वीडियो सुना आपने। राहुल गांधी मीडिया पर लगातार हमलावर हैं। सवाल है कि दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान नेता क्यों नहीं मीडिया की खाल उधेड़ते हैं। सोचिए, पिछले 60 सालों तक मीडिया कांग्रेस के साथ थी। 60 साल कांग्रेस ने लगभग इस देश में राज किया है, मीडिया कांग्रेस के साथ थी। 15 साल जब जब बीजेपी में आती है मीडिया अपने असली चरित्र में आती है। 5 साल वाजपेयी के और 10 साल मोदी के साथ है, क्योंकि मीडिया में बैठे लोग संघ से जुड़े हुए हैं, सवर्ण मीडिया है और सवर्ण मीडिया अब सवर्णों की पार्टी के साथ है। जैसे सवर्ण समाज के लोग बीजेपी को वोट करते हैं, सवर्ण मीडिया, सवर्ण पूरा इंस्टीट्यूशन, तमाम जो सवर्ण समाज के लोग हैं वो बीजेपी के साथ है। इतनी बात राहुल गांधी को अब समझ में आ गई है, लेकिन वो बोलते नहीं हैं। वो मीडिया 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 कहते हैं। दरअसल ये मीडिया नहीं है साहब। या तो राहुल गांधी बहुत शातिर है या बहुत होशियार है या बहुत ही पप्पू है। ये मीडिया नहीं है, ये सवर्ण मीडिया है। कहाँ आपने हाथ उठवाया तो था दलित पिछड़े आदिवासी का, ओबीसी का, कहाँ हाथ उठाता? आप बोलिए ये सवर्ण मीडिया है, लेकिन कांग्रेस के भी मनुवादी सवर्ण ये बात नहीं बोल पाते हैं। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. देखिए, एक होता है अनजान और एक होता है जानबूझकर अनजान बनना। वो सबसे शातिर होता है जो जानबूझकर अनजान बना हुआ है। तो क्या सुप्रिया श्रीनेत जो मीडिया देखती हैं, जयराम रमेश जो मीडिया देखते हैं, राहुल गांधी, ये तीनों सवर्ण हैं। क्या इन लोगों को सचमुच नहीं पता कि ये मीडिया मीडिया जो करते रहते हैं ये मनुवादी मीडिया है, जातिवादी मीडिया है, सवर्ण मीडिया है, तब ये आरएसएस के साथ है? दरअसल ये लोग अभी भी इस मीडिया को बचा रहे हैं। अगर ये लोग मीडिया के प्रति सचमुच नाराज होते तो साफ-साफ कहते कि मीडिया जातिवादी मीडिया है। और सोचिए कि ये लोग 10 साल मीडिया का इग्नोरेंस नहीं झेल पा रहे हैं। तब बाबा साहब इसको कांग्रेस मीडिया कहते थे, बहुजन समाज के दल, S C S T O B C के लोग, पार्टियां, सपा, बसपा, आरजेडी, जेडीयू, और वो तमाम नेता आज भी जगजीवन बाबू हो, कांग्रेस के नेता हो, चाहे बंगारू लक्ष्मण बीजेपी के दलित नेता हो, चाहे चाहे आपको बता दें कि खड़गे साहब कांग्रेस के दलित नेता हों, इन सबको दलित लिखा जाता है। सोचिए इन मीडिया वालों ने मान्यवर साहब के साथ, जगदेव बाबू के साथ, रामस्वरूप वर्मा के साथ, सोनेलाल पटेल के साथ, mayawati जी के साथ, लालू यादव के साथ, मुलायम सिंह यादव के साथ और अब अखिलेश यादव के साथ, तेजस्वी यादव के साथ, ये मीडिया जैसे ही इनके खिलाफ नीतीश कुमार के साथ, हेमंत सोरेन के साथ, शिबू सोरेन के साथ क्या किया, करुणानिधि स्टालिन के साथ क्या किया, अभी स्टालिन के बेटे उदयनिधि स्टालिन जो मंत्री हैं उसके बाद भी किस तरह से आलोचना करती है। अभी आज के डेट में चंद्रशेखर जो शिक्षा मंत्री हैं बिहार के, स्वामी प्रसाद मौर्य, मैं इस देश के बहुजनों से अपील करता हूं कि ये मीडिया जिस भी बहुजन नेता के खिलाफ बोले, समझिए कि वो बहुजन नेता आपके हित अधिकार के पक्ष में है। इस देश में सबसे ज़्यादा लालू यादव, mayawati जी और मुलायम सिंह यादव, इन लोगों के खिलाफ मीडिया रहा है। इसका मतलब ये ज़्यादा बहुजन हक अधिकार के लिए लड़ते हैं। और जिन सवर्ण नेताओं की मीडिया आलोचना न करे, वो समझिए वो नेता अपने समाज से कट चुका है। ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, ये बात चौधरी चरण सिंह, भारत के किसान प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह ने कहा था कि यह किसानों, एक नज़र खेत पर तो एक नज़र संसद पर रखना, और अगर मीडिया मुझे अच्छा कहने लगे तो समझना मैं किसानों से कट गया हूं। इसलिए जिन बहुजन नेताओं की मीडिया आलोचना कर रहा है उसको सबसे अच्छा मानिए। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि बहुजन समाज को इन टीवी अखबारों को बंद कर देना चाहिए। राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि आपके घर में आरएसएस, बीजेपी और सवर्णों के दो प्रचारक हैं, एक टीवी और एक अखबार। और ये जो मीडिया आपको दिखाता है वो दरअसल खबर नहीं प्रचार है। तो मैं फिर कह रहा हूं, राहुल गांधी बहुत भोले हैं या बहुत शातिर हैं, जो लगातार मीडिया के जातिवाद को बचा रहे हैं, वो उस पर खुलकर नहीं बोलते। लेकिन मुझे ताज्जुब होता है कि बहुजन समाज के नेताओं की क्या प्रॉब्लम है, क्या मजबूरी है, ये क्यों माइक मुंह पर लगाने वालों को करारा जवाब नहीं देते हैं, क्यों इन जातिवादियों के खिलाफ साफ साफ नहीं बोलते हैं। ये सबसे बड़ा सवाल है जो मैं आपसे पूछ रहा हूं और ये बात होनी चाहिए। कम से कम जितना कांग्रेस अब मीडिया पर हमला कर रही है, इतना ही बहुजन समाज के नेताओं को हमला करना चाहिए। आप कितना भी पैसा दे देंगे, कितना भी मान सम्मान दे देंगे, तब तक ये मीडिया आपके साथ में। सोचिए, नोएडा के फिल्म सिटी कब बसा? जब mayawati मुख्यमंत्री थी। यश भारती पुरस्कार अखिलेश दे रहे थे, नीतीश कुमार, लाल, ये सब मनुवादी मीडिया के जाल में फंसे हुए और इसी को कहते हैं सांप को दूध पिलाना। काश हमारे बहुजन समाज के नेता अपने बहुजन पत्रकारों की कदर करते और अपने संस्थान खड़ा करते या करवाते। सोचिए, जिन दलों को इस देश के जातिवादी धन्ना सेठ चंदा तक नहीं देते हैं, जिन दलों को, आज के डेट में किन पार्टी को चंदा मिल रहा है? बीजेपी को, फिर कांग्रेस को। कांग्रेस को भी अब इतना कम मिल रहा है कि उसे चंदा मांगना पड़ रहा है आम आदमी से डोनेशन। बहुजन दल सोचिए इनको बदनाम करता है मीडिया की, mayawati जी टिकट बेचती है, नीतीश, तेजस्वी ये सब पैसा लेते हैं। अरे पार्टी चलेगी कैसे, ये धन्ना सेठ तो पैसा देते नहीं है। और ये मीडिया किस तरह से बहुजन समाज के नेताओं को बदनाम करती है, करप्ट हैं, ये ये हैं, ये वो हैं। मैं फिर कह रहा हूं, जिस देश का bahujanmedia, इस देश के बहुजन समाज को खड़ा करना पड़ेगा। और ये मनुवादी मीडिया आपके नेताओं को अगर गलत कहे तो समझिए वो नेता और ज़्यादा अच्छा है। जिस जिस बहुजन नेता का ये मनुवादी मीडिया गुणगान करे वो समझिए आपसे कट चुका है, और जिस जिस का ये अपमान करे, जिसके खिलाफ बोले, वो समझिए कि आपके साथ खड़ा है। दूसरी बड़ी खबर है, सोचिए साक्षी मलिक कल रोते रोते उन्होंने जूते रख दिए, संन्यास ले लिया। सवाल है कि दिलीप मंडल ने लिखा है कि बीजेपी आखिर यूपी में क्यों इतना अत्याचार कर रही है और ब्रजभूषण शरण सिंह को क्यों बचा रही है? ठाकुर बोर्ड तो उसे ऐसे भी मिलना है योगी आदित्यनाथ की वजह से या राजनाथ सिंह की वजह से। और ये सबसे बड़ी खबर है। और आज तो बजरंग पुनिया ने अपना मेडल ही नहीं, अपना पद्म भूषण पुरस्कार भी सड़क पर डाल दिया है। ये सोचिए कितना देश के लिए कितनी मतलब बड़ी बात है। लेकिन तो टीवी अखबार इस खबर को चलाएगा ही नहीं। तो सोचिए इस देश में जाट, गुर्जर, पटेल, मराठाओं के भी खिलाफ है मीडिया। पटेल आंदोलन को कैसे बदनाम किया गया, पटेलों को गोली मारी गई। जाट आंदोलन को बदनाम किया गया आरक्षण के लिए, उनको गोली मारी गई हरियाणा में। गुर्जर आंदोलन, बैंसला साहब, बैंसला साहब ने कहा कि एक रोटी कम खाओ लेकिन कर्जा मत लो और अपने बच्चों को पढ़ाओ। घर घर में बैंसला साहब के विचार पहुंचने चाहिए। सोशल रिफॉर्मर हैं आज के। मैं सैल्यूट करता हूं कर्नल बैंसला साहब को, मैं सैल्यूट करता हूं इस देश के तमाम उन नेता। सोचिए सर छोटू राम न होते, कर्नल बैंसला न होते, समय समय पर जाट, गुर्जर, पटेल, पटेल समाज, सोचिए आज हार्दिक पटेल बड़े बीजेपी में हो, लेकिन उन्होंने कितनी चेतना लाई है समाज में। सोचिए आज, आज जाट, पटेल, गुर्जर, मराठा, मराठा समाज आंदोलन चला रहा है। ये किसान जातियां हैं, ये देश का सीना चीरकर अन्न उपजाते हैं, खेत का मिट्टी का सीना चीरकर। ये इस देश जो भारत माता की जय करके वोट ले रहे हैं, वो गाय के नाम पर राजनीति करते हैं, घर में कुत्ता पालते हैं। ये जाट, पटेल, मराठा, गुर्जर ये गाय पालते हैं, ये भारत माता की सेवा करते हैं। कौन है जो भारत माता की जय बोलकर जमीन का व्यापार करता है? कौन है रियल एस्टेट के बिजनेस में? कोई जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा? ये असली भारत माता की सेवा करने वाले लोग हैं, इस देश को अन्न खिलाने वाले लोग हैं, गाय पालने वाले लोग हैं। लेकिन सोचिए ये जुडिशियरी में नहीं है, मीडिया में नहीं है, ब्यूरोक्रेसी में नहीं है, इनको इनका संवैधानिक अधिकार नहीं मिल रहा है और इनको धार्मिक हमलों में, इनके सांप्रदायिकता में धकेला जाता है, क्योंकि इनको पिछड़ा रखा जा रहा है, इनको पढ़ने लिखने नहीं दिया जा रहा है। इनको जज बनाइए, इनको आईएएस आईपीएस बनाइए, इनको बिजनेसमैन बनाइए, नहीं बनाएंगे ये लोग। अरे मेहनत से साक्षी मलिक और बजरंग पुनिया जैसे लोग मेडल ला रहे थे, उनके साथ भी इतना घिनौना अपमान कर रहा है। और ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि आपके पास मीडिया नहीं। कितने जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा बड़े मीडिया मालिक और एंकर हैं, सबकी वजह इस देश की मनुवादी मीडिया। सोचिए, वो अंतिम किला है जो मनुवाद, जातिवाद और ब्राह्मणवाद का असली अड्डा बचा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में भी इक्का दुक्का जज आ रहे हैं, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, मीडिया, जुडिशरी में भी लोग हैं, लेकिन मीडिया एक ऐसा किला है जो मनुवाद का आखिरी किला है, जिसमें जरूरत है कि इसको ध्वस्त किया जाए, नहीं तो आपके बच्चों के साथ इसी तरह से होगा। और सोचिए, ये बिंद्रा, ये, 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 ये हर घर में बिंद्रा है इस देश में। यहां जिसको भी पहचानिए जाति से पहचानिए। और ये गुप्तेश्वर पांडे ये कह रहा है कि बावन कुछ भी करे, मर्डर कर दे, कितना भी नीच हो, कितना भी कुकर्म करे, उसके खिलाफ नहीं बोलना चाहिए। ये खुद कह रहा है। सोचिए, ये आदमी डीजीपी रहा, एसपी रहा, ये आदमी ने कितना अत्याचार किया होगा, कितने आरोपियों को छोड़ दिया होगा जाति की वजह से। और ये बिंद्रा कह रहा है कि शूद्र बोल रहा है आज के जमाने में। रिंकू सिंह उससे बढ़िया कोई क्रिकेटर है, विनोद कामली, अरे नरेंद्र मोदी भी नहीं है, क्षत्रिय है, न वैश्य है, न ब्राह्मण है, उसको प्रधानमंत्री को नीच कह रहा है। धनखड़ साहब को अब सोचना चाहिए, उनको भी शूद्र कह रहा है, ये कह रहा है वो लोग सत्ता नहीं चला सकते हैं। इस देश में हर घर में गुप्तेश्वर पांडे जैसे लोग और बिंद्रा जैसे लोग बैठे हैं, इनको पहचानने की जरूरत मैं फिर कह रहा हूं, अब गांव में जातिवाद नहीं है, गांव का जातिवाद खत्म हो रहा है। और गांव में जो किसान जातियां जो अशिक्षा की वजह से, अज्ञानता की वजह से कर्मकांड और जातिवाद में फंसे हुए हैं, वो एस सी एस टी एक्ट में जेल जा रहे हैं। अब असली जातिवाद शहरों में है, मल्टी स्टोरीज बिल्डिंग में है, media, judiciary, college, university, bureaucracy, business में है, कॉलेज यूनिवर्सिटी में है, व्यापार में है, खेल में है, सिनेमा में है, स्पोर्ट्स में है, पावर सेंटर्स पर है। और वहाँ जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा, कुर्मी, कोयरी, कुशवाहा, यादव, इन सब के साथ जातिवाद हो रहा है। और करने वाला कौन है? वही मनुवादी, जातिवादी, ब्राह्मणवादी लोग, गुप्तेश्वर पांडे जैसे लोग, ये बिंद्रा जैसे लोग। इनको पहचानिए, इनसे सावधान रहिए, नहीं तो आपके आने वाली नस्लों को ये बर्बाद कर देंगे। और इसके लिए ज़रूरी है, लोकतंत्र में आपको कुछ नहीं करना है, बस इन मनुवादियों, जातिवादियों के खिलाफ social media पर कैंपेन चलाइए, social media पर लिखिए, पढ़िए, बोलिए, इन जातिवादियों को इसी तरह से बेनकाब कीजिए जैसे आज पूरा देश इनको बेनकाब कर रहा है। ये मनुवादी हैं। सोचिए, आज पूरे देश में विपक्षी दलों ने धरना प्रदर्शन किया, किसी टीवी अखबार ने दिखाया क्या? लेकिन पांच हिंदू मुस्लिम के मुद्दे पर जुड़ जाएं, पूरा मीडिया वहां पहुंच जाएगा। मैं फिर कह रहा हूं, कांग्रेस को अब भी अकल नहीं आई है, उसको बोलना चाहिए। और चलिए, कांग्रेस तो कम से कम मीडिया मीडिया कर रहा है, बहुजन नेताओं को तो सीधे सीधे इनको जातिवादी मीडिया कहना चाहिए। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।